हेलो गाइज यह होंडाई मेज डीजर टाइप इंजन में है हम इसका वाकरांड देख रहे हैं और यह है मेज एक्स वेरियेंट अगर हम इसके इंजन की बात करें तो यह 98.6BH के पावर जनरेट करता है और 200NM का टॉक और यह एक डीजल टाइप सीडान है जो के उस टाइम Swift Desire के competition में आया करती थी अगर हम इसके अंदर की बात करें तो ऐसा इंटिरियर इसमें हमको परवाइड किया जाता था तब जह दे सकते हैं अब स्पेस स्पेस के मामले में में जह बहुत अच्छी थी अब हम इसकी बूट स्पेस वे बात करेंगे जो की है 400 लिटर देख सकते हैं इसमें अलोय भी लगे हुए हैं जो की 15 इंचिस के हैं टायर और यह अगर हम डिजायर के मुकाबले इसका कंपेरिजन करें तो यह उससे बहुत अच्छी है और उससे हमने ज़्यादा सेफटी और फीचर्स प्रोवाइड करती है अगर हम इसी प्राइस पॉइंट पर देखें इस टाइम अगर हम डिजायर का बेस वेरियंट बाइ करते हैं तो हमको पहली बात तो यह यह हमको बूस पावर विंडो नहीं मिलती उसमें और अगर मैं बात करूँ इसके इंजिन की तो यह रन कर चुकी है कुछ एक लाक शतीस हजार लेकिन अगर आज भी इसकी हम डिजायर से बात करें तो यह उससे बढ़िया चलती है अब हम इसका इंजिन देखते हैं जैसे की हॉंडा एक बहुत ही बढ़िया कंपनी है इसका इंजिन और जैसमें टर्बो दिया हुआ है जो की इसकी परफॉर्मस को और बढ़िया अपकरेड करता है अगर हम इसे आज आज देखें यह हमें कुछ दो से ढाई लाग के बीच में यह तीन लाग के बीच में मिल जाएगी बढ़िया कंडिशन में और यह इसमें हेड लैंप दिये जाते हैं जो की हैलोजन है यह एंडिगेटर और यह देखिए इसकी ग्रिल जो की बढ़िया लगती है और यह देखिए इसका फ्रेंट बंपर कुछ ऐसे दिया गया है यह तेरा मॉडल का बंपर ऐसा है अगर हम इसके टेलाइट की बात करें तो वो भी है लोज़न है लेकिन जे लुक इनकी ऐसी है कि जलती है तो LED टाइप जैसी लुक देती है और पीछे से कुछ इसकी ऐसी लुक आती है अब देख सकते हैं जे शाप इंटीना दिया गया है अगर हम कुल मिला के बात करें तो यह एक बढ़िया सिडान है जो की हमें हाई वेवर 25 की आवरेज आराम से दे सकती है और अगर हम बात करें सिटी में तो इसको जैसे मर्जी चलाइए 21 की आवरेज यह बढ़िया देगी आप देख सकते हैं आप देख सकते हैं